हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? Hope you all are fine. Today we are going to study states of matter पदार्थ की अवस्थाएं तो बच्चों, matter की three states होते हैं there are three states of there are three states of matter पदार्थ की ती नवस्थाएं होती हैं No.1 Solid state No.2 Liquid state and No.3 Gaseous state तो सबसे पहले हम Solid state के बारे पर discussion करते हैं Solid state जिसे हम ठोज अवस्था कहते हैं इसकी क्या characteristic होती है इस solid state की जो main characteristic होती है वह होती है इसका fixed volume and fixed shape Solid state के fixed volume और fixed shape का क्या मतलब होता है कि अगर हम इस पे कोई external force लगाते है तो भी यह अपने shape को और अपने volume को change नहीं करता है इसको मैं आपको एक example कित्रों समझाती है अपने यह coin आप देख रहे हो यह किस state में है यह solid state में है मैं इस पर कितना भी force लगा लूँ यह अपने state को change नहीं कर रहा है आप देख रहे हूँ मैं इस पर कितना भी force लगा रही हूँ इसका कोई भी shape चेंज नहीं हो रहा है और जो इसका volume है वो भी fixed है तो इस example से आप अच्छे से समझ सकते हो कि जो solid state होती है उसका volume fixed होता है और shape भी fixed होता है अगर मैं इस coin को किसी पानी के glass में इसको में डालती हूँ तो भी आप देखना इसका जो shape है वो change नहीं होता है यह आप देख रहे हो इसके ना तो volume में ही कोई change है और ना ही इसका shape change हो रहा है तो इस तरह आप अपने घर में इस experiment को करके यह देख सकते हो कि solid जो state होती है उसका fixed volume होता है और fixed shape होता है अब हम पदार्त की दूसरी अवस्था को देख लेते हैं पदार्त की जो दूसरी अवस्था है उसे liquid state कहा जाता है और हिंदी में इसको कहते हैं द्रव अवस्था तो liquid state की क्या characteristics होती है इसकी जो में एक main characteristic होती है वह होता है इसका fixed volume यानि कि इसका जो item होता है liquid state का वो परिवर्टित नहीं होता है इसका क्या मतलम हुआ कि जो पदार्त की द्रव अवस्था होती है इसका item तो fixed होता है लेकिन जो इसका अगार होता है वह परिवर्टित होते रहता है इसको मैं आपको एक example की तो दिखाती हूँ यह मैंने liquid लिया है एक glass में और यह आप देख रहे हैं कि यह इसका जो shape है इस glass की तरह से है अब मैं इसको दूसरे cup में ताल देती हूँ अब आप देख रहे हो कि इसका volume तो same ही रह गया लेकिन इसका जो shape है वो अब change हो चुका है तो इस experiment से आप यह देख सकते हो कि जो liquid state होती है पदार्थ की उसका volume तो fixed ही रह गया लेकिन उसके shape में परिवर्तन आ चुका है तो बच्चों मुझे लगता है आप यह बाल समझ चुके होगे पदार्थ की तीसरी अवस्था होती है गैसी अवस्था इस अवस्था की क्या characteristics होती है गैसी स्टेट वे स्टेट होती है जिसका नो fixed volume ना तो इसका आइतन ही fixed होता है और ना ही इसका shape fixed होता है जैसा कि हमने पिछली स्टेट में देखा no fixed shape बच्चों जो next term हमको पढ़ना है वह है diffusion जिसे विसरन भी कहा जाता है तो अब यह question उठता है कि विसरन क्या होता है तो जब हम दो substance को mix करते हैं तो इनकी जो mixing होती है उसे हम diffusion कहते हैं अब आप यह सोच रहे होंगे कि यह diffusion होता किस तरह से हैं तो जो substance होता है वो किस से मिलकर बने होते हैं matter से बने होते हैं और matter के अंदर क्या पाये जाते हैं particles तो इन पार्टिकल्स का जो movement होता है movement of particles causes diffuses diffusion और यह mixing तब तक होती रहती है जब हम लोगों को एक homogeneous mixture नहीं मिल जाता तो अब यह जो movement होता है जो ज़िस区 में matter के जश्पी lied में में जितने होता है उश स्टेट में diffusion उतना ही जाना होता है तो हम लोगों ने यह पहले भी पैद चुका है कि जो 9 इस्टेट होती है उसके जो Milliarden होते है उनके बीच में attractive force सबसे ज़्यादा होता है उसके बाद जो liquid state होती है उनके particles के बीच में attractive force होता है और जो gaseous states होती है उनके particles के बीच में attractive force एकदम zero होता है तो सबसे ज़्यादा diffusion आप लोग खुद ही बता सकते हो कि किस state में होता है तो सबसे ज़्यादा जो diffusion होता है वैं gaseous state में होता है इसके बाद liquid state में होता है और उसके बाद solid state में सबसे कम diffusion देखा जाता है क्योंकि solid state के जो particles होते हैं उनकी kinetic energy सबसे कम होती है और जो gaseous states है इनके particles की kinetic energy होती है वो सबसे जादा होती है इसलिए जो gaseous states है उसमें सबसे जादा diffusion देखने को मिलता है